हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सीखेंगे कि कोई भी array में कोई भी एलिमेंट कोई भी पोजीशन में हम कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। तो देखिए, ये ऑपरेशन करने के लिए हमें दो कंडीशन याद रखना होगा। एक, पहला कंडीशन, कोई भी array, जिस array में आपको एलिमेंट इंसर्ट करना है उस array में वो एलिमेंट इंसर्ट करने के लिए जगह है या नहीं है। मान लीजिए ये हमारा एक array है ए, इसमें फाइव, थ्री, थर्टीन, नाइनटीन कोई भी एलिमेंट हो सकता है। अब देखिए इसमें इस मान लीजिए हमको सेवन को इंसर्ट करना है। अब देखिए इस सेवन को इंसर्ट करने के लिए यहाँ पे कोई भी जगह नहीं है, तो इस array में इंसर्ट हम नहीं कर सकते। तो ये तो गया हमारा फर्स्ट कंडीशन। हमारा सेकंड कंडीशन क्या है? सेकंड कंडीशन, अगर कोई भी array ऐसा है कि वन टू थ्री फोर मान लीजिए और एक सेल है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मान लीजिए फाइव नाइनटीन एट थ्री, यहाँ पे देखिए ये हमारा एक array है बी, इसमें देखिए एक सेल फ्री है, यानी कि हम इस बी array में इस सेवन को इंसर्ट कर सकते हैं। बस यही दो कंडीशन हमें याद रखना होगा और हमें इस दो कंडीशन को algorithm में इम्प्लीमेंट करना होगा। देखिए पहले हम फर्स्ट कंडीशन को इम्प्लीमेंट करेंगे, तो क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे ये है हमारा लोअर बाउंड और ये है हमारा अपर बाउंड। ठीक इसी तरह ही इस array में भी ये हमारा लोअर बाउंड है और ये हमारा अपर बाउंड है, और हम ये मान के चल रहे हैं कि ये हमारा जो ऑपरेशन है array के ऊपर ये हम सी लैंग्वेज में कर रहे हैं। और जैसे कि आपको पता ही है सी लैंग्वेज में इंडेक्सिंग स्टार्ट होता है ज़ीरो से, तो यहाँ से zero one two three four, okay. So यहाँ पे लोअर बाउंड है ज़ीरो और अपर बाउंड है फोर। अब हम चेक करेंगे जैसे कि पहली कंडीशन की array में जगह है या नहीं है, तो हम कैसे करेंगे। देखिए हमारा जो algorithm का फर्स्ट स्टेप होगा, फर्स्ट स्टेप कुछ इस तरह होगा कि पहले हम चेक करेंगे if A of U not equal to null then. इस लाइन का मतलब क्या है, इस लाइन की मदद से हम चेक कर रहे हैं कि इस जो हमारा array है इस array में कोई भी जगह है या नहीं है। ए ऑफ यू यानी इस अपर बाउंड में ए ऑफ यू इस जगह पे ये फ्री है या नहीं है। यहाँ पे देखिए नॉट इक्वल टू नल, यानी कि ये नल नहीं है, यानी कि ये फ्री नहीं है। तो हम क्या प्रिंट करेंगे, हम प्रिंट करेंगे print array is full insertion not possible.
और इस जो हमारा algorithm है इसको हम एग्जिट कर देंगे, यानी कि जो हमारा प्रोग्राम होगा वो एग्जिट हो जाएगा। ओके, ये तो गया। अब आते हैं हम दूसरे कंडीशन पे। अगर कोई भी array में जगह है, कोई भी array में जगह है कोई भी एलिमेंट इंसर्ट करने के लिए, तो हम क्या करेंगे, तो हम एक वेरिएबल लेंगे जो यू से इनिशियलाइज होगा। यहाँ पे यू मतलब फोर, तो यहाँ पे एक वेरिएबल आई है जो यू से इनिशियलाइज होगा। अब देखिए, अब ये आई इस यू से इनिशियलाइज है, यानी कि आई का पोजीशन आप इस सेल पे है, तो क्या होगा, इस सेल के जो पहले सेल है इसका जो वैल्यू यानी थ्री, ये थ्री यहाँ पे आ जाएगा। ठीक इसी तरह ही जब ये थ्री यहाँ पे आ जाएगा तो हम क्या करेंगे, हम इस आई का वैल्यू एक डिक्रीज कर देंगे, तो आई फिर से यहाँ पे आ जाएगा, थ्री हो जाएगा। पहले आई का वैल्यू था फोर, अब डिक्रीज करने से थ्री हो जाएगा, तो अब आई इस सेल पे पॉइंट कर रहा है। तब हम क्या करेंगे, इस सेल के जो पहले वाले सेल में जो वैल्यू है ये वैल्यू हम इस सेल में ले आएंगे। तो देखिए, मान लीजिए इस array में हमें जो टू इंडेक्स वाला सेल है इस सेल में हमें सेवन को इंसर्ट करना है। तो देखिए ये एट तो इस थ्री इंडेक्स वाला सेल में चला गया, तो अब टू इंडेक्स यहाँ पे फ्री हो गया। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इस सेवन को यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे, एज सिंपल एज that. तो इसको हम कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, पहले आई को यू से इनिशियलाइज कर दिया है, उसके बाद हम एक वाइल लूप चलाएंगे, while I greater than location. यहाँ पे लोकेशन क्या है, लोकेशन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लोकेशन क्या है, यहाँ पे लोकेशन है टू, यानी टू इंडेक्स पे हम इस सेवन को इंसर्ट करना चाहते हैं। तो आई जब तक लोकेशन से बड़ा है तब तक क्या होते रहेगा, तब तक ये शिफ्टिंग होता रहेगा, एक वैल्यू नेक्स्ट सेल में चला जाएगा। ओके, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, A of I, A of I हो जाएगा हमारा A of I minus one, यानी कि पहले तो आई यहाँ पे पॉइंट कर रहा था, तो ए ऑफ आई हो जाएगा A of I minus one, यानी कि थ्री, इस ए इस सेल में ये थ्री आ जाएगा। ओके, अब जैसे कि हमने बताया कि आई का वैल्यू हम एक डिक्रीज कर देंगे। ओके, डिक्रीज करने के बाद आई का वैल्यू थ्री हो जाएगा। अब थ्री क्या करेगा, इस वाइल लूप में आएगा, देखेगा ये थ्री तो हमारा लोकेशन क्या है, देखिए लोकेशन है हमारा, लोकेशन है हमारा टू, इस टू इंडेक्स पे हम सेवन को इंसर्ट करना चाहते हैं। तो देखिए थ्री भी हमारा लोकेशन से बड़ा है, तो क्या होगा, A of I equal to A of I minus one, यानी अब आई तो थ्री है, अब तो A of three equal to A of two, यानी इस वैल्यू में अब ये एट आ जाएगा। ओके, अब आई का value I minus one, I का वैल्यू अब टू हो गया। अब देखिए हमारा लोकेशन भी टू है और आई का वैल्यू भी टू है, तो ये वाइल लूप नहीं चलेगा और एग्जिट हो जाएगा।
अब क्या होगा, एग्जिट हो जाएगा, एंड वाइल हमारा ख़त्म। ओके, अब देखिए जब ये एट इस थ्री इंडेक्स पे आ गया है तो ये टू इंडेक्स फ्री हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इस टू इंडेक्स पे हमारा जो आइटम है, यहाँ पे देखिए इनपुट में क्या है, आइटम इज़ द एलिमेंट, यानी कि जिस भी आइटम को हम इंसर्ट करना चाहते हैं वो ही हमारा आइटम है। तो यहाँ पे आइटम क्या है, सेवन, और लोकेशन क्या है, location is the index of item where it is to be inserted, यानी कि लोकेशन ये हमारा एक इंडेक्स है जिस इंडेक्स पे हम हमारा आइटम इंसर्ट करना चाहते हैं। तो अब क्या होगा, ये टू इंडेक्स तो फ्री हो गया। अब हम क्या करेंगे, हम इस टू इंडेक्स पे हमारा आइटम इंसर्ट कर देंगे। तो ए ऑफ लोकेशन, ये टू इंडेक्स तो हमारा लोकेशन है, तो इस लोकेशन पे हम क्या करेंगे, हमारा आइटम इनिशियलाइज यानी इंसर्ट कर देंगे। तो देखिए हमारा इस algorithm का मेन पर्पस था कोई भी इन आइटम को इंसर्ट करना, तो ये तो इंसर्ट हो गया। अब देखिए यहाँ पे एक इफ कंडीशन था, इसको हम बंद करेंगे तो यहाँ पे होगा एंड इफ, और फाइनली हमारा जो algorithm है, फाइनली जो हमारा algorithm है, ये algorithm भी स्टॉप हो जाएगा। ओके, तो फ्रेंड्स और एक एग्जांपल लेते हैं इस algorithm को बहुत अच्छे से क्लियर करने के लिए। तो देखिए यहाँ पे मैं फिर से एक और न्यू array ले रहा हूँ जिस पे मान लीजिए कोई भी एक एलिमेंट हो सकता है five three seventeen nine. Okay, यहाँ पे एक फ्री सेल है, इसका मतलब हम चाह रहे हैं कि इस array में इंसर्ट हो। ओके, तो ये मान लीजिए कोई भी एक array सी है। अब हम चाहते हैं कि ये तो सी में है तो zero one two three four, okay, ये हमारा लोअर बाउंड, ये हमारा अपर बाउंड। अब हम चाहते हैं कि हमारा जो एलिमेंट या आइटम हो उसको हम चाहते हैं ये वन इंडेक्स पे इंसर्ट करने के लिए। तो क्या होगा, तो हमारा लोकेशन है वन, यहाँ पे शॉर्ट में मैं लोक रख रहा हूँ, लोकेशन है वन और आइटम क्या है, किस आइटम को हम इंसर्ट करना चाहते हैं, हम थर्टीन को इंसर्ट करना चाहते हैं। ओके, तो देखिए पहले हम चेक कर लेंगे अपर बाउंड हमारा नाल है या नहीं। तो यहाँ पे देखिए नाल नहीं है, तो क्या होगा, ये इफ कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगा, एल्स पे आ जाएगा। ओ सॉरी सॉरी यहाँ पे एक एल्स कंडीशन होगा। ओके, यहाँ पे मैं 3.5 दे रहा हूँ स्टेप, लेकिन आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन कर लेना, यहाँ पे एल्स होगा। ओके, सो सॉरी एल्स होगा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे एल्स इफ कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुआ तो एल्स में आ जाएगा। एल्स में क्या होगा, आई इक्वल टू यू, यानी कि ये अब आई का आई एक वेरिएबल है, ये यू से इनिशियलाइज हो जाएगा, यानी कि फोर। उसके बाद देखिए वाइल आई हमारा लोकेशन से बड़ा है, आई लोकेशन हमारा वन है और आई है हमारा फोर, तो ये वाइल लूप भी चलेगा। A of I equal to A of I minus one, यानी कि अब ये देखिए a of I equal to a a of I minus one, यानी कि ये इस सेल में अब आई पॉइंट कर रहा है। अब इस सेल के पहले वाले सेल में जो वैल्यू है ये वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा। ठीक इसी तरह ही उसके बाद आई का वैल्यू एक डिक्रीज़ होगा, डिक्रीज़ होने के बाद आई इस सेल पे पॉइंट करेगा और अब इस आई का जो सेल है, इस सेल से जो पहला सेल है, इस सेल का वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा। ओके, ठीक इसी तरह ही यहाँ पे फिर से आई माइनस वन होगा, यानी कि आई अब ये टू इंडेक्स पे फोकस कर रहा है, तो अब क्या होगा, ये टू इंडेक्स के पहले जो इंडेक्स है इसका वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा और सेवनटीन का सेवनटीन जो है ये तो इस थ्री इंडेक्स पे आ गया है। तो अब देखिए हमारा वन इंडेक्स फ्री हो गया है। अब हमारा आई का वैल्यू क्या हो गया है, वन। तो देखिए वन तो लोकेशन से बड़ा नहीं है क्योंकि लोकेशन भी हमारा वन है, तो ये वाइल लूप एग्जिट हो जाएगा और फाइनली हम ए ऑफ लोकेशन पे यानी ए ऑफ वन पे हम आइटम को इंसर्ट कर देंगे, यानी थर्टीन को इंसर्ट कर देंगे और फाइनली हमारा इफ कंडीशन एंड हो जाएगा और फाइनली हमारा algorithm एग्जिट यानी स्टॉप हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी और मैंने ये algorithm आपको समझाने के लिए यहाँ पे दो तीन एग्जांपल दिया है। उम्मीद करता हूँ इस एग्जांपल से आप बहुत अच्छे से समझ गए हैं कि कोई भी array में कैसे इंसर्ट किया जाता है कोई भी लोकेशन पे। तो अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करके नोटिफिकेशन बटन ऑल करके रखिएगा ताकि जब भी हम नए वीडियो अपलोड करें उससे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाएँ। तो मिलता हूँ और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.